वाले हैं K V S P R T के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। मित्रों, आप सभी लोग अगर के वी एस में प्राइमरी विद्यालय के शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हैं तो संपूर्ण पाठ्यक्रम को निश्चित करते हुए, संपूर्ण पाठ्यक्रम को टारगेट करते हुए एक चक्षु पब्लिकेशन की बुक जो मार्केट में आई है, बहुत ही बेहतरीन बुक है, आप इसे परचेज कर सकते हैं। मित्रों, इसमें जो है नवीनतम पाठ्यक्रम जो 180 नंबर का दिया गया है, जनरल इंग्लिश हो, सामान्य ज्ञान एवं समसामयिकी हो, शिक्षा शास्त्र हो, सामान्य विज्ञान हो, सामान्य गणित हो, पर्यावरण हो, सामान्य हिंदी हो, तार्किक योग्यता हो, कंप्यूटर जानकारी हो, नवीनतम पाठ्यक्रम एवं पैटर्न पर आधारित संपूर्ण सब कुछ आपको जो है एक तरीके से आपको स्टडी गाइड के बुक बुक के रूप में आपको मिल जाएगा। ठीक है, आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। इस बुक में सबसे खास बात यह है कि आपको प्रीवियस ईयर से संबंधित और जो संभावित प्रश्न हो सकते हैं, 2000 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न इस पुस्तक में आपको देखने को मिल, मिल सकते हैं। यह पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ साबित होगी, आप एक बार इसे लेकर के जरूर देखें। ठीक है, तो इसके बात करें मित्रों इसके अंदर के बारे में, तो आप सभी लोग देखते हैं इसके सिलेबस के बारे में बहुत ही बेहतरीन तरीके से पहले सिलेबस आपको समझाया गया है। और एक अच्छे बुक की विशेषता यही होती है कि सर्वप्रथम वह जो है सिलेबस बहुत बेहतरीन आपको समझाती है। आपने सिलेबस को समझ लिया तो समझ लीजिए आप जो है नब्बे परसेंट जीत हासिल कर लिए हैं, चाहे इंग्लिश की हो, चाहे हिंदी की हो, चाहे सामान्य जानकारियों का हो। पहले सिलेबस आपको समझाया गया है, उसके बाद जो है इसमें जो है कंटेंट की भरमार है। ठीक है, आप सभी लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से देख रहे हैं किस तरीके से इसमें जो है पेडागॉजी वाले सब्जेक्ट को बताया गया है। और ख़ास बात कंप्यूटर को लेकर के है, कंप्यूटर आपको हर जगह नहीं मिलता है। इसमें कंप्यूटर को सात पार्टों में बहुत ही संक्षेप में जो है कंप्यूटर को इतना डिटेल में समझा दिया गया है, आपका एक नंबर बाहर नहीं जाने वाला है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन तरीके से करंट अफेयर्स इसमें दिए गए हैं। करंट अफेयर्स फिलहाल तक के जितने भी हो सकते हैं करंट अफेयर बहुत बेहतरीन तरीके से पिछले एक साल के करंट अफेयर को कवर करते हुए यह बुक प्रकाशित की गई है। आप इसे जो है मार्केट से परचेज कर सकते हैं। अगर आप केवीएस प्राइमरी में जो है हर हाल में सफलता निश्चित करना चाहते हैं तो आप इस बुक को जरूर परचेज करें। हर एक बुक स्टोर पर चक्षु पब्लिकेशन की बुक आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए यही बताना था आपको। अगर आप केवीएस प्राइमरी की तैयारी कर रहे हैं तो इस बुक को आप जरूर परचेज करें। इस तरीके का इसका लोगो है, आप देख सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, सीडीपी की अगली क्लास है यह। इस क्लास में आप सभी लोग जानते हैं हम यूपी टेट के जो है स्पेशल सीडीपी की क्लासेज आपको दे रहे हैं। इस क्लास में आगे बढ़ते हुए हम समाजीकरण पे पहुँचे हैं। आज हम जो है समाजीकरण से रिलेटेड जो भी पॉइंट हो सकते हैं आपके लिए यूपी टेट एग्जाम के लिए स्पेशल, उस पॉइंटों को नोट कराते हुए समाजीकरण को समझाते हुए मैं आगे बढ़ूंगा। ठीक है, धीरे धीरे अधिगम अधिगम को समाप्त करने के बाद अधिगम के पठार वगैरह जो होते हैं उसे समाप्त करूंगा। उसके बाद जो अधिगम के सिद्धांत है जहां से क्वेश्चंस की भरपूर मात्रा आपसे पूछी जाती है, उन सभी को मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। ठंडी बहुत है, ठंडी से बचाव जरूरी है। आप सभी लोग ठंड में अपने आप को जो है सुरक्षित रखने का प्रयास करें। ठीक है, चलिए आज शुरुआत करते हैं समाजीकरण की। मित्रों, समाजीकरण होता क्या है? आप सभी लोग इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे इंग्लिश में बोलते हैं सोशलाइजेशन। क्या बोलते हैं? सोशलाइजेशन। अर्थात हम एक बालक जब जन्म लेता है, जन्म लेने के पश्चात और मृत्यु तक वह जो है समाज के बीच ही रहता है। कोई भी प्राणी हो वह अपने समाज के बीच रहता है। अगर कुत्ता है तो वह कुत्तों वाले समाज में रहेगा, बिल्ली है तो बिल्ली वाले समाज में रहेगी, मनुष्य है तो मनुष्य, मनुष्य वाले समाज में रहेगा, ठीक है। तो हर एक प्राणी की अपना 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 सामाजिक घेराबंदी होती है जिसमें वह रहता है, ठीक है। आप, आप सभी लोग इससे परिचित होंगे। तो समाजीकरण का मतलब क्या होता है, मैंने यहाँ पे लिखा है, जिस प्रक्रिया में मानव समाज द्वारा सीखता है उसे समाजीकरण बोलते हैं। समाज क्या होता है, जहां पर एक ही जाति, एक ही जाति के लोग रहते हैं उसे समाज बोलते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि उसमें केवल एक ही जाति के लोग रहें। समाजीकरण अगर शब्द आ जाए, समाजीकरण का मतलब होगा उस समाज में जो है जिससे भी वह प्राणी जो है सीखता है, जिससे भी वह प्राणी इंटरेक्ट करके कुछ ना कुछ चीज़ें ग्रहण करता है, वो सब समाजीकरण के पार्ट के तौर पे आएंगे, ठीक है। जरूरी नहीं है कि जो सजीव है वही समाजीकरण का पार्ट है, जिससे भी वह प्राणी इंटरेक्ट करके सीखता है वह समाजीकरण के पार्ट के रूप में आएंगे। तो जिस प्रक्रिया में मानव समाज द्वारा सीखता है उसे तो समाजीकरण बोलते हैं। इस बात से आप सभी लोग अवगत हो जाइएगा, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिखा है और आप जो भी बच्चा नोट्स बना रहा है वह ज़रूर नोट्स बनाएगा, क्योंकि बहुत ईमानदारी से आप नोट्स बनाइएगा। और मुझे अगर नोट्स की ज़रूरत होगी तो हम आपसे नोट्स लेंगे। जितना बेहतरीन आप नोट्स बनाए रहेंगे मुझे अच्छा लगेगा, ठीक है। मैं किसी न किसी बच्चे से नोट्स ज़रूर लूँगा, तो आप सभी लोग नोट्स बहुत ईमानदारी से बेस्ट तरीके से बनाइएगा। तो जिस प्रक्रिया में मानव समाज के द्वारा सीखता है उसे क्या बोलते हैं, उसे हम समाजीकरण बोलते हैं। मित्रों उसके बाद लिखिएगा समाजीकरण के जो दो महत्वपूर्ण कथन है उसे आप ध्यान रखिएगा। सबसे पहला कथन यही है कि अरस्तु का, जो कि आपसे पूछा जाता है, यूपी टेट में पूछा जाने की संभावना है। अरस्तु ने कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अरस्तु ने क्या कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, बस, ठीक है। उसके बाद लिख लीजिएगा किंग्सले डेविस नाम के एक वैज्ञानिक मनो मनोवैज्ञानिक हुए, उन्होंने कहा कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा एक नवजात शिशु को सामाजिक प्राणी के रूप में ढाला जाता है, यह वह प्रक्रिया क्या कहलाती, समाजीकरण कहलाती है। किसने कहा है, किंग्सले डेविस ने कहा है, ठीक से। मन अरस्तु ने क्या कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, और किंग्सले डेविस ने कहा है कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा एक नवजात शिशु को सामाजिक प्राणी के रूप में ढाला जाता है वह कहलाता है समाजीकरण, यह बोला है किंग्सले डेविस ने, ठीक है। तो इन दो परिभाषाओं को, इन दो कथनों को आप जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि इनसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं मित्रों समाजीकरण के साधन के बारे में। मित्रों समाजीकरण के साधन या समाजीकरण की एजेंसी के नाम से इन्हें जानते हैं। तो एजेंसी शब्द बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा क्योंकि आपके क्वेश्चन में एजेंसी शब्द लिख करके आता है। समाजीकरण की दो एजेंसियां हैं, दो साधन हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। समाजीकरण के दो साधन कौन-कौन से हैं, एक है सक्रिय साधन, एक है निष्क्रिय साधन। सक्रिय एजेंसी और निष्क्रिय एजेंसी। सक्रिय एजेंसी का मतलब होता है ऐसी, ऐसे साधन या ऐसी एजेंसी, ऐसे साधन, साधन समझिएगा, ऐसे साधन जिसका जो है सीधा सीधा प्रभाव बालक पर पड़ता है उसे सक्रिय एजेंसी बोलते हैं। सक्रिय एजेंसी की पहचान आप कैसे कर सकते हैं?
जैसे कि आप एक बालक के तौर पे हैं और आपसे किसी से आप इंटरेक्ट कर रहे हैं, उससे सीधा सीधा आप बोल बतिया करके ज्ञान को आदान प्रदान कर रहे हैं, वह होता है सक्रिय एजेंसी, जिसके आप सीधा सीधा जिससे आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, उसे सक्रिय एजेंसी बोलते हैं। और निष्क्रिय एजेंसी का मतलब यह है कि जिससे आप सीधा सीधा इंटरेक्ट नहीं कर सकते हैं, हालाँकि वह भी आपके समाजीकरण पर प्रभाव डालेगा, लेकिन उससे आप कोई चीज़ पूछ नहीं सकते हैं कि अगर ऐसा नहीं तो ऐसा कैसे होगा, ठीक है। तो निष्क्रिय एजेंसी में आप इंटरेक्ट नहीं कर सकते हैं, सक्रिय एजेंसी में आप उससे इंटरेक्ट कर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जिसका बालक पर सीधा सीधा प्रभाव पड़ता है उसे हम सक्रिय एजेंसी बोलते हैं, और जिसका बालक पर सीधा सीधा प्रभाव नहीं पड़ता है उसे हम निष्क्रिय एजेंसी बोलते हैं। कभी-कभी उदाहरण देकर के आपसे पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से सक्रिय एजेंसी कौन सी है, तो ध्यान रखिएगा जिससे आप सीधा सीधा इंटरेक्ट कर पाए वह क्या होता है, सक्रिय एजेंसी के तौर पर आपके बीच आता है। जैसे परिवार, परिवार जो है सक्रिय एजेंसी के तौर पे है, क्योंकि परिवार के सदस्यों के बीच आप हैं तो उनसे जो है आपस में तालमेल बिठा सकते हैं, आपस में बातचीत कर सकते हैं, यह सक्रिय एजेंसी है। पड़ोसी, पड़ोसी से बातचीत कर सकते हैं या जो है सक्रिय एजेंसी है। दोस्त से बातचीत कर सकते हैं या सक्रिय एजेंसी है। क्लब में जाते हैं तो उसमें बातचीत कर सकते हैं, क्लब में आपस में जो है दो चार लोग मिलकर के इंटरेक्ट कर सकते हैं, सक्रिय एजेंसी के तौर पर क्लब भी आता है। स्कूल है, स्कूल में भी आप सक्रिय एजेंसी के तौर पर रखेंगे। रिश्तेदार भी आपके सक्रिय एजेंसी के तौर पर आते हैं। जितने भी जिसका प्रभाव बालक पर सीधा सीधा पड़ता है वह जो है सक्रिय एजेंसी के तौर पे आता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं समझ गए हैं सक्रिय एजेंसी। अब निष्क्रिय एजेंसी में क्या होता है, पुलिस स्टेशन, पुलिस स्टेशन हुआ, उसके बाद सार्वजनिक पुस्तकालय हुआ, इसमें जो है आपका सीधा सीधा प्रभाव नहीं पड़ता है बालक के ऊपर। जैसे पुलिस पुलिस स्टेशन से सीधा सीधा कोई इंटरेक्ट नहीं करेगा। हाँ, पुलिस स्टेशन समाज में है, पुलिस स्टेशन के बारे में आप बच्चों को बताएंगे, पुलिस स्टेशन स्टेशन के बारे में बच्चा जानेगा, उसका प्रभाव बालक के समाजीकरण पर पड़ेगा, लेकिन कोई जरूरी नहीं है सक्रिय तौर पर वह बालक के समाजीकरण पर प्रभाव डाले। ज़्यादा पुलिस चौकी हो जाएगी तो बालक को परेशानी हो जाएगी, कम पुलिस चौकी होगी तो बालक को परेशानी हो जाएगी, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक। उसके बाद सार्वजनिक पुस्तकालय, पुस्तकालय में बच्चा जाएगा तो पढ़े लिखेगा, पढ़ेगा लिखेगा, लेकिन कभी कोई जरूरी है कि पुस्तकालय में बालक जो है उससे इंटरेक्ट कर पाएगा, कोई प्रश्न वगैरह पूछ पाएगा? नहीं पूछ पाएगा ना, तो निष्क्रिय एजेंसी के तौर पे आएगा। रेलवे स्टेशन पे यही हाल होता है, <coughs> ठीक है, एयरपोर्ट पर यही हाल होता है, होटल में भी यही हाल होता है। ये सब निष्क्रिय एजेंसियां हैं। किताबें, जैसे पुस्तकालय अगर निष्क्रिय एजेंसी है तो किताबें भी समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी के तौर पे आती हैं, ठीक है। तो सक्रिय एजेंसी और निष्क्रिय एजेंसी के रूप में आप जरूर अवगत हो गए होंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं समाजीकरण की इकाइयों के बारे में, ठीक है। एक मैंने लिखा है परिवार, एक मैंने लिखा है विद्यालय, ठीक है। आपसे पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, आप नीचे नोट करके लिखिएगा, नोट, ठीक है, यहां नोट, नीचे नोट बनाइएगा, नोट में लिखिएगा नोट, परिवार किसी बालक की प्रथम पाठशाला होती है, या यूँ कहे तो परिवार जो है, परिवार जो है किसी बालक के समाजीकरण की पहली इकाई होती है। ध्यान से सुनिएगा, लिख लीजिएगा इसे। समाजीकरण की पहली इकाई अगर आपसे पूछा जाए तो परिवार होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि परिवार समाजीकरण की पहली इकाई या समाजीकरण की प्रथम इकाई कौन सी होती है, परिवार होता है, ठीक है। अगर परिवार ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो, परिवार ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो पास पड़ोस भी इसका उत्तर होता है कभी-कभी, ठीक है। आप इसको नीचे लिख लीजिएगा, नोट में लिखिएगा, नोट परिवार जो है किसी बच्चे की प्रथम पाठशाला होती है और परिवार जो है किसी बालक की प्रथम सामाजिक इकाई होती है, ठीक है। और नीचे लिखिएगा, यदि परिवार ऑप्शन में नहीं है तो हम पास पड़ोस को द्वितीय प्रेफरेंस देते हैं। पास पड़ोस को भी माना जाता है कि वह परिवार के न रहने पर, परिवार के ऑप्शन में न रहने पर वह जो है बालक के प्राथमिक इकाई के तौर पे आता है, ठीक है। द्वितीयक इकाई की बात करें, जितनी भी और चीजें आपको मिलती हैं, विद्यालय, विद्यालय हुआ, स्कूल हुआ, पुस्तकालय हुआ, सारी चीजें जो है यह जो है द्वितीयक इकाई के तौर पे आती हैं, ठीक है। अर्थात इसमें जो है बच्चा जाता है, औपचारिकता निभाता है, औपचारिकता, ठीक है। तो सामाजिकरण की इकाइयों में परिवार और विद्यालय ही केवल मैंने लिया है, इसमें परिवार ही, परिवार और विद्यालय ही नहीं आता है, बल्कि अध्यापक भी जो है समाजीकरण की इकाइयों में आते हैं, ठीक है। अध्यापक भी समाजीकरण की इकाई में आएगा। जो भी आपसे कहीं ना कहीं प्रभावित हो रहा है, कहीं ना कहीं आपसे जुड़ा हो, समाजीकरण की इकाइयों में ही तो आएगा, ठीक है। तो परिवार और विद्यालय इस वजह से मैंने लिया है क्योंकि यहां से क्वेश्चन आता है कि समाजीकरण की प्रथम इकाई कौन सी है, तो परिवार है, समाजीकरण की द्वितीय इकाई विद्यालय है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं समाजीकरण की इकाइयों के बारे में आप, आपने समझ लिया। अब यहां पर ध्यान रखिएगा समाजीकरण को प्रभावित करने वाले कारक, अब इसके नीचे लिखिएगा समाजीकरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, ठीक है। देखिएगा धर्म, सबसे पहले है धर्म। मैंने यहां पर लिखा है, मैं आपको समझाता हूं धर्म कैसे प्रभावित करता है। जिसका जैसा धर्म होगा वो अपने धर्म के अनुसार ही सामाजिकता सीखेगा। हिंदू धर्म के अलग अलग चीजें चलती हैं, इस्लाम धर्म में अलग चलती है, सिख धर्म में अलग चीजें चलती हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा, समाजीकरण को कहीं ना कहीं प्रभावित करती हैं, ठीक। जैसा आपके इर्द गिर्द में माहौल रहेगा वैसा आप देखेंगे, जैसा आपके धार्मिक माहौल रहेगा। आगे बात करते हैं राष्ट्रीयता। जैसी आपकी राष्ट्रीयता रहेगी, आप भारतीय हैं तो भारतीयों की तरह सोच रखेंगे, आप जो है ब्रिटेन के हैं तो ब्रिटेन की तरह सोच रखेंगे। तो राष्ट्रीयता का भी एक मैटर करता है कि आप किस तरीके की समाजीकरण में रह रहे हैं, ठीक है। अभी पाकिस्तान की बात आ जाए तो वहाँ पर लोग घर घर में ए के सैंतालीस है, मार काट का माहौल है, कोई शिक्षा का कोई माहौल नहीं है, तो वो समाजीकरण का एक पार्ट है ना राष्ट्रीयता। वहाँ की राष्ट्रीयता ए के सैंतालीस और इधर उधर वाली है तो वहाँ पर वही चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं संस्कृति। जैसी आपके संस्कृति रहेगी, जैसे आपके इर्द गिर्द का रीति रिवाज रहेगा, वैसा ही आपका जो है समाजीकरण भी पलेगा, बढ़ेगा, ठीक है। आगे बात करते हैं भाषा। भाषा का महत्वपूर्ण रोल रहता है समाजीकरण में। जैसी आपकी भाषा होगी वैसा ही आप सीखेंगे, करेंगे और सुने, मतलब कि आगे की प्रक्रियाएं चलेंगी। आगे बात करते हैं वातावरण के बारे में।
मित्रों, जो वातावरण होता है समाजीकरण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जैसा जैसा आपका वातावरण रहेगा वैसा ही आप जो है रिस्पॉन्स करेंगे अपने जीवन में, ठीक है। आपका वातावरण जो है शैक्षिक वातावरण है तो आप शिक्षा से संबंधित जाएंगे। आपका वातावरण जो है, जैसे हम उत्तर प्रदेश से हैं तो हमारे इर्द गिर्द के लोग जानते हैं क्या सोचते हैं। हमारे इर्द गिर्द के लोग, लोगों की मानसिकता ये है, वातावरण ये है कि अगर बच्चा सरकारी नौकरी नहीं पाता है समझो बेकार है, ठीक है। उन्हें नहीं लगता है कि अगर एक बच्चा चपरासी हो जाएगा तो सभी तभी जाकर के उसका जीवन सफल होगा, बिना सरकारी नौकरी के कुछ मिलने वाला नहीं है। ऐसा सोच हमारे उत्तर प्रदेश और बिहार के कुछ क्षेत्रों में है, लेकिन हरियाणा में यही चले जाइए, ऐसी सोच नहीं है। वहाँ के लोग खाते हैं, पीते हैं, बॉडी बनाते हैं, उसके बाद खेल वगैरह में अपना स्थान बनाते हैं और एक उच्च कैटेगरी अच्छे अच्छे मेडल लेकर के देश का नाम रोशन करते हैं। तो जैसा जिसका वातावरण रहेगा वैसा सीखेगा। जहाँ पे लोग आईएएस बन रहे हैं वहाँ के लोग आईएएस बनेंगे। हमारे आसपास के लोग शिक्षक बनते हैं तो हम शिक्षक वाला माहौल में हैं। हमारे आसपास के लोग यूपी पुलिस, यूपी पुलिस और यूपीएसआई में जाते हैं तो हम उस माहौल के हैं। जैसा आपके इर्द गिर्द का माहौल रहेगा वैसा आप सीखेंगे, है ना। आपके, आपके परिवार में अगर एक बच्चे एनडीए, एनडीए निकाल लिया तो आप भी अपने बच्चे को प्रयास करेंगे तो वह भी एनडीए निकाले। आप शुरू से ही उसे एनडीए को लेकर के प्रोत्साहित करते रहेंगे। ऐसी बातें होती है। वातावरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, ठीक है। आगे बात करते हैं समाजीकरण में शिक्षा का महत्व। समाजीकरण में शिक्षा का महत्व क्या होता है? जैसा कक्षा का माहौल होगा, समाजीकरण में शिक्षा का महत्व क्या है कि जैसा कक्षा का माहौल होगा बच्चा वैसा ही सीखेगा, ठीक है। हम कह सकते हैं कि इस नीचे लिखिएगा, जैसा कक्षा का माहौल होगा वैसा ही बालक सीखेगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि अध्यापक को एक आदर्श शिक्षक के तौर पे अपने आप को कक्षा में प्रदर्शित करना चाहिए, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर अध्यापक ही मैल, मतलब कि अध्यापक ही ऐसे ऐसे सुरती मलेगा, फाँकेगा, उसके बाद थूकेगा, ठीक है, उसके बाद जो है सोएगा, तो बच्चे के ऊपर उसका निगेटिव इफेक्ट कहीं ना कहीं पड़ेगा, ठीक है। बगले बैठ के बच्चे से माचिस मरवा रहा है, चल बाबू मार दे गजवा फूक ली, तो इस, इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है बालक के अंदर। आप बीड़ी सिगरेट मार रहे हैं तो वह भी बालक के ऊपर प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो कक्षा का जैसा माहौल होगा बच्चा वैसे ही सीखेगा। इससे यह निष्कर्ष निकलता है समाजीकरण की एक प्रक्रिया में एक अध्यापक के तौर पे अगर आप अपने आप को प्रतिस्थापित करने जा रहे हैं तो आपका भी एक कर्तव्य है कि बालकों के बीच अपनी जो है, जो आपके अंदर का शैतान है उसे मत दिखाइएगा। हाँ, जरूरी है जो भी आप समाज में करते हैं ड्रिंकिंग वगैरह वो करते रहिए, मुझे उससे मतलब नहीं है, लेकिन अ, अ, मतलब कि समाज के बीच, अ, क्वाल, मतलब कक्षा के दौरान ऐसी चीज़ें ना करें, ठीक है। आगे बात करते हैं मित्रों समाजीकरण के प्रमुख सिद्धांत के बारे में, ठीक है। दो तीन सिद्धांत हैं जो कि आप लिख लीजिएगा, मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है, आपको समझा देता हूं, उसे आप लिख लीजिएगा।
समाजीकरण के प्रमुख सिद्धांत के बारे में। क्या है? समाजीकरण के प्रमुख सिद्धांत। समाजीकरण के प्रमुख सिद्धांत, आप हेडिंग डालिएगा, समाजीकरण के प्रमुख सिद्धांत। पहला लिखिएगा स्वदर्पण का सिद्धांत। क्या लिखिएगा? स्व, एक मिनट लिख नहीं पा रहा हूं, स्वदर्पण का सिद्धांत। स्वदर्पण का सिद्धांत क्या होता है? स्वदर्पण का सिद्धांत होता है, लिखिएगा, इस सिद्धांत को जो है कूले ने दिया था। किसने दिया था? इस सिद्धांत को कूले साहब ने प्रतिपादित किया था, स्वदर्पण का सिद्धांत। इस सिद्धांत का मतलब है, स्व माने होता है अपना, दर्पण माने शीशा, ठीक है। जैसे आप जो है समाज के साथ व्यवहार करेंगे, लिखिएगा, स्वदर्पण के सिद्धांत में कूले साहब ने बताया कि जैसे आप समाज के साथ व्यवहार करेंगे ठीक वैसा ही व्यवहार समाज आपके साथ करेगा। इसे ही कहते हैं स्वदर्पण का सिद्धांत। अर्थात शीशा जैसे आपके सामने है, शीशे में जैसे आप दिखते हैं, जैसे आप साक्षात सामने हैं, वैसा ही शीशा आपको दिखाता है। जैसा आप जो है समाज, मतलब कि जैसे आप शीशे के सामने दिख रहे हैं वैसे ही शीशा आपको दिखा रहा है। स्वदर्पण का सिद्धांत में यही है, जैसा आप समाज के साथ बिहेव करेंगे समाज उलट करके आपके साथ वैसा ही बिहेव करेगा। अर्थात अगर प्रेम रूपी भाषा, प्रेम की माया, प्रेम का जाल बुनेंगे सरकार समाज में, तो आपके साथ प्रेमियों की कमी नहीं रहेगी, है ना। और अगर आप जो है माहौल बना के चलेंगे तो आपके साथ माहौल बनेगा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा, जैसे को तैसा मिलेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर आप जो है कांटे बोते चलेंगे तो आपके लिए कोई ना कोई कांटा जरूर बोएगा, है ना। चलिए आगे बात करते हैं मित्रों, मीड का सिद्धांत क्या है? मीड का सिद्धांत। मित्रों मीड के सिद्धांत को कहा जाता है, मीड के सिद्धांत को क्या कहा जाता है? इसे मीड, मीड साहब ने ही दिया था। अगर आपने, आप पूछे किसे, किसने दिया था, तो मीड साहब ने दिया था, ठीक है। मीड एक वैज्ञानिक वगैरह रहे होंगे, इन्होंने इस सिद्धांत को मैं और मुझे का सिद्धांत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैं और मुझे का सिद्धांत भी कहा जाता है। लिखिएगा, इस सिद्धांत को मैं और मुझे का सिद्धांत कहा जाता है। अर्थात जब व्यक्ति के अंदर मैं और मुझे की भावना आ जाती है तो व्यक्ति जो है समाजीकरण में एक स्थान बनाता है। जैसे मैं यह कर सकता हूं, मुझे यह करना चाहिए। आप लिखिएगा, अगर आप लिख रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं तो आप लिखिएगा। इस सिद्धांत को मीड साहब ने दिया था, ठीक है। इसे जो है मैं और मुझे का सिद्धांत भी कहा जाता है, ठीक है। इसे जो है मैं और मुझे का सिद्धांत कहा जाता है। अर्थात जब व्यक्ति के अंदर मैं और मुझे की भावना हो, आ जाती है तो समाजीकरण की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। मैं का मतलब मैं यह कार्य कर सकता हूं, मुझे का मतलब मुझे यह कार्य करना चाहिए, ठीक है। तो जब आपके अंदर ऐसी भावना आएगी, ठीक है, तभी तो आप जो है समाजीकरण में एक पार्ट अदा करेंगे। जब आप जो है अपने आप को न्यूट्रल मान लेंगे, उदासीन मान लेंगे कि मेरा पेट भर जाए बस, तब तो आप सक, मतलब कि समाज के सदस्य हैं ही नहीं, मैं और मुझे की भावना तो आनी चाहिए कि मुझे यह करना चाहिए, मेरा एक कर्तव्य है और मैं यह कर सकता हूं क्योंकि मैं एक आद, मैं एक मनुष्य हूं और मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और उसे ऐसा करना चाहिए। अगर आपका जन्म इस धरा पर हुआ है तो आप सभी लोग जानते हैं कि इस धरा से एक दिन सबको जाना है। अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने कहा है कि जो आज हैं वो कल नहीं रहेंगे, जो कल थे वो आज नहीं है, ठीक है। तो अगर आप इस धरा पे आप सभी लोग समझते हैं कि मृत्यु अटल है, अगर मृत्यु अटल है तो कुछ ना कुछ ऐसा करके जाइए जिसे लोग याद करें। आपकी यादें ही रहेंगी, आपकी मृत्यु के दो महीने बाद आपके परिवार, आपका पड़ोस आपको भूल जाएगा, लेकिन अगर आपने कोई बेहतरीन वर्क करके गया है तो उसकी यादें जो है सदा सदा के लिए बनी रहेंगी। तो मीड के सिद्धांत में, मैं और मुझे के सिद्धांत में, समाजीकरण के सिद्धांत में यही बताया गया है कि अगर आप जो है समाज के एक सक्रिय सदस्य हैं तो मैं यह कर सकता हूं, मुझे यह करना चाहिए, ऐसी भावना आपके अंदर आनी चाहिए, ठीक है। आगे बात करते हैं मित्रों, दुर्खीम का सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत, ठीक है। दुर्खीम का, दुर्खीम का सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत, दुर्खीम का सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत। इस सिद्धांत को दुर्खीम साहब ने दिया था। किसने दिया था? दुर्खीम साहब ने। अब लिखिएगा, इस सिद्धांत को जो है क्या बोलते हैं, इस सिद्धांत को बोलते हैं, इस सिद्धांत को कुछ नहीं कहेंगे, इसमें मैं आपको बताता हूं दुर्खीम के सामूहिक प्रतिनिधित्व के सिद्धांत में क्या है। इस सिद्धांत में कहा गया है कि प्रत्येक समाज के अपने अपने कायदे और कानून होते हैं, ठीक है। प्रत्येक समाज के अपने कायदे और कानून होते हैं और जिस कायदे कानून को मान करके उस समाज का हर एक, हर एक व्यक्ति उस समाज के उस कायदे कानून का पालन करता है। जैसे कि आप जिस समाज में रह रहे होंगे उस समाज में कुछ कायदे कानून होंगे, ठीक है। जैसे कि अगर आप जो है, अ, मेट्रोपॉलिटन शहर के नहीं हैं, वैसे तो ये चीज़ें गलत है, मैं उदाहरण के तौर पे आपको बता रहा हूं क्योंकि वर्तमान में ये, ये चीज़ें ज़्यादा चल रही हैं, ठीक है, जिसे कहते हैं लव अफेयर, ठीक है। आपको किसी लड़की, कोई लड़की पसंद आ जाए तो आप उससे जो है अपना इंटरेक्ट वगैरह शुरू कर देते हैं। हमारे समाज में, जिस समाज में मैं रहता हूं, इस समाज में जो है इस अफेयर को जो है मान्यता नहीं दी गई है, इसे गलत नज़रिए से देखा जाता है। तो हमारे समाज के जो कायदे कानून हैं, हमें उस समाज के कायदे कानून का पालन करना पड़ेगा। दुर्खीम के सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत यही कहता है, अगर आपके समाज में यह नहीं चलता है कि आप राह चलती कोई लड़की, राह चलती कोई व्यक्ति आपको पसंद आ गया, लड़की शब्द मैं इस वजह से इस्तेमाल कर रहा हूं, इसे अन्यथा लेने का प्रयास मत करिएगा, केवल समझाने का प्रयास है। किसी से कोई आपको पसंद आ गया तो बड़े शहरों में ऐसा होता है कि आप, अ, मतलब कि जाति को, धर्म को और अन्य चीज़ों को नेग्लेक्ट करके आप जो है अपना जुड़ाव रख सकते हैं, लेकिन हमारे समाज में ऐसा नहीं है। हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि हमारे समाज में कायदे कानून इसके विपरीत हैं, ठीक है। हमें वही करना है जो हमारा परिवार चाहेगा।
तो दुर्खीम का सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत है। मैं समझाने के उद्देश्य से बताया, इसका इसका कोई मतलब नहीं है कि मैं आपको कह रहा हूं कैसा आप करिए, आप बिल्कुल ना करें। जो आपका समाज आपको सिखाता है, जिस समाज में आप रहते हैं उसी समाज के अनुसार अपना कार्य करिए, क्योंकि आप अगर एक सामाजिक प्राणी है तो अगर आप कोई ऐसा कार्य करते हैं तो आपका जवाबदेही अपने समाज के प्रति बनेगा और समाज में एक अच्छा स्थान बनाए रखने के लिए सामाजिक प्रतिष्ठा को कभी कुठाराघात नहीं करना चाहिए। आपकी जो सामाजिक प्रतिष्ठा है वह हमेशा बरकरार रखनी चाहिए और हमेशा बरकरार भी रहनी चाहिए अगर आप एक सामाजिक व्यक्तित्व हैं तो। हाँ, आगे बात करते हैं, चौथे की बात करते हैं, एरिक्सन के, एरिक्सन, एरिक एरिक्सन, इनका नाम है एरिक एरिक्सन, ठीक है, मैं लिख देता हूं एरिक, चौथा है एरिक एरिक्सन के, एरिक एरिक्सन के मनोसामाजिक सिद्धांत, मनोसामाजिक सिद्धांत, ठीक है, एक महत्वपूर्ण वैज्ञानिक हुए थे, इनके बारे में, इनके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, एक अलग से वीडियो बनाऊंगा एरिक एरिक्सन के मनोसामाजिक सिद्धांत के बारे में। हो सकता है कल ही मैं इनका वीडियो अपलोड कर दूं, क्योंकि इन्होंने बताया, यहां से क्वेश्चन यूपी टेट में अलग से आता है, इनके सिद्धांत से अलग से क्वेश्चन आता है, इनके सिद्धांत से कभी क्वेश्चन नहीं आया, इनके सिद्धांत से कभी क्वेश्चन नहीं आया, इनके सिद्धांत से कभी क्वेश्चन नहीं आया। लेकिन हाँ, मैंने आपको बताया कि ऐसे हैं, ठीक है, बड़ी फेमस किताबों में इनके सिद्धांत दिए गए हैं। तो एरिक एरिक्सन के मनोसामाजिक सिद्धांत से क्वेश्चन आया है। इन्होंने कहा कि मनुष्य जो है अपने जीवन में आठ सामाजिक स्तरों को पार करते हुए अपने अपने जीवन का निर्वाह करता है। तो आठ सामाजिक स्तर क्या है? विश्वास बनाम पहला जो है क्या है, मैं कल वाले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आपसे केवल इतना पूछा जाए कि मनोसामाजिक सिद्धांत किसने दिया था, तो एरिक एरिक्सन साहब ने दिया था। तो आप इन चारों सिद्धांतों को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आप चीज़ें समझ पाए होंगे, और अगर समझ पाए हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा। समाजीकरण को आपने अच्छी तरीके से समझ लिया, इसमें कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है ध्यान रखिएगा। मनुष्य सामाजिक प्राणी है किसने कहा? अरस्तु ने कहा। किंग्सले डेविस का नाम मैंने लिया, वह भी इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से मैंने लिखाया। उसके बाद समाज की सक्रिय एजेंसी, समाजीकरण की सक्रिय एजेंसी कौन सी है, निष्क्रिय एजेंसी कौन सी है, यहां से क्वेश्चन आता है। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि समाजीकरण की पहली इकाई या प्रथम इकाई कौन सी है, परिवार है। समाजीकरण की द्वितीय इकाई कौन सी है, विद्यालय वगैरह है। समाजीकरण की प्रथम इकाई अगर परिवार न दिया रहे तो आपको पास पड़ोस उत्तर लगाना है, क्योंकि सीटेट में पिछली बार आया है और आगे यूपी टेट में भी आने की संभावना है, ठीक है। तो आप ऐसा करिएगा और करने का प्रयास करिएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में यही है। अगला वीडियो जो है एरिक एरिक्सन के मनोसामाजिक सिद्धांत पे मैं बना दूंगा, 15-20 मिनट का वीडियो वो भी रहेगा, ईमानदारी से पढ़ लीजिएगा, सामाजिकरण का पूरा का पूरा चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है।
कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मित्रों, आप सभी लोगों के लिए, सभी लोगों से मैं आग्रह करता हूं कि आप सभी लोग वीडियो को शेयर जरूर किया करिए। बिना शेयर किए आप सभी लोग समझते हैं, अगर आपके लिए मैं मेहनत कर रहा हूं तो इस मेहनत का परिणाम भी मुझे मिलना चाहिए, ठीक है। ये मेरा हक भी है और आप लोग मुझे मेरा हक दिलाएंगे, निश्चित तौर पे दिलाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए। चैनल पे पहली बार आते हैं सब्सक्राइब करिए, अपने ग्रुप वगैरह में शेयर कर दीजिए जिससे बच्चा जुड़े। अगर जब तक बच्चा नहीं जुड़ेगा, बच्चा मुझे जो है लाइक नहीं करेगा, पसंद नहीं करेगा, तो मुझे नहीं लगता है कि मैं पढ़ा पाऊंगा उत्साह के साथ। पढ़ाऊंगा तो ज़रूर, क्योंकि मेरा ये पैशन है, पढ़ाऊंगा, लेकिन उत्साह के साथ तभी पढ़ा पाऊंगा जब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़े रहेंगे, ठीक है। मेरा पूरा प्रयास रहेगा पूरी सीडीपी मैं आपको पढ़ा दूं, UPTET स्पेशल को लेकर के, उसके बाद पूरा पर्यावरण मैं आपसे पढ़ा, आपको पढ़ा दूँ, ठीक है। और ईश्वर हमारे साथ रहेंगे, सौभाग्य मेरा मित्र रहेगा, भाग्य मेरे, भाग्य मेरा साथी रहेगा, तो मैं निश्चित तौर पे ऐसा करने में सफल भी रहूँगा। और आप लोगों का सहयोग अनिवार्य है, बिना आपके मैं कुछ नहीं हूँ, मुझे पता है आप लोग नहीं देखेंगे तो कुछ मिलेगा नहीं, है ना। और, और ठंडी से बचने के लिए सब किया हूँ, दो दो स्वेटर पहना हूँ, आप भी पहने, हाँ। चलिए, कैसी लगी वीडियो? आखिरी बात बोलूँगा, यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा, न हो मायूस न घबराई इस अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। लगातार प्रयास करिए बेहतर करने के लिए, और अगर आप प्रयास करते रहेंगे तो निश्चित तौर पे प्रयास आपका कभी विफल नहीं होगा। एक दिन जरूर आप सफल होंगे, यह तय है, और एक दिन वह दिन जरूर आएगा जिस दिन आपके माथे से बेरोजगारी का ठप्पा हटेगा और आप एक रोजगार को लेकर के अपने माता-पिता के सम्मुख होंगे, अपने समाज के सम्मुख पढ़ाई करिए, ठीक। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, लव you all.